एलॉय जिसे कि हम मिश्र धातु भी बोलते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो। तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं फ़र्स्ट क्वेश्चन से। फ़र्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ कि मिश्र धातु यानी कि एलॉय होता क्या है। दो या अधिक धातुओं या एक या अधिक धातु व एक अधातु की समांगी मिश्रण को मिश्र धातु कहा जाता है। यदि मिश्र धातु का एक अवयव पारा हो तो वैसा मिश्र धातु अमलगम कहलाता है, यह आपने याद रखना है। प्रत्येक मिश्र धातु में कुछ निश्चित उपयोगी गुण होते हैं। यह गुण मिश्र धातु बनाने वाली अवयवी तत्वों के मूल गुणों से भिन्न होते हैं, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स, ये तो बात हो गई मिश्र धातु यानी कि एलॉय की डेफिनेशन। अपन जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं पिछले और जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, वो सभी क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो आप जरूर देखना। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में करवा दिए हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, एलनिको किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, एल्युमिनियम, निकल और कोबाल्ट। एल्युमिनियम, निकल और कोबाल्ट का मिश्र धातु होता है एल्निको। ठीक है, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स, ये जो एल्निको मिश्र धातु होता है, इसका उपयोग करते हैं हम चुंबकों के निर्माण में, ये भी आपने याद रखना है। फिर जितने भी यहाँ पे एलिमेंट आ रहे हैं, यानी जितने भी तत्व आ रहे हैं, जैसे एल्युमिनियम आया, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो ए एल होता है, निकल का रासायनिक सूत्र एन आई होता है और कोबाल्ट का रासायनिक सूत्र होता है सी ओ। ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, कांसा जिसे कि हम ब्रोंज बोलते हैं, इस किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, तांबा और टिन का। तांबा और टिन का मिश्र धातु होता है ब्रॉन्ज, ये आपने याद रखना है। तांबा का रासायनिक सूत्र सी यू होता है, टिन का रासायनिक सूत्र एस एन होता है। फ्रेंड्स, वहीं अगर हम बात करें ब्रॉन्ज की यानी कांसा की, इसका उपयोग होता है मूर्तियाँ बनाने में, सिक्के बनाने में, आभूषण बनाने में और बर्तन बनाने में, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन एग्जाम में हर साल रिपीट होता है ये, ब्रास जिसे कि हम पित्तल भी बोलते हैं, यह किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, तांबा और जस्ता का। तांबा और जस्ता का मिश्र धातु होता है पित्तल यानी कि ब्रास। और मैं आपको बता दूं, पित्तल का हम प्रयोग करते हैं बर्तन बनाने में, सस्ते आभूषण बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, घंटा धातु यानी कि बेल मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, तांबा और टिन का। तांबा और टिन का मिश्र धातु कहलाता है घंटा धातु यानी कि बेल मेटल। इसका प्रयोग करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, घंटा धातु एक कठोर मिश्र मिश्र धातु है जिसका जिससे कि घंटे और घंटियां बनाई जाती है। आपने मंदिरों में देखा होगा, उसी को हम बेल मेटल बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन, कॉन्स्टेंटिन किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, तांबा और निकल। तांबा और निकल का मिश्र धातु कहलाता है कॉन्स्टेंटिन। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। और फ्रेंड्स, तांबा का जो रासायनिक सूत्र होता है वो सी यू होता है और निकल जो होता है इसका रासायनिक सूत्र एन आई होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे निकल आएगा और इसका उपयोग करता है तार बनाने के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा धातु यानी कि करेंसी मेटल जिसके सिक्के बनाए जाते हैं, ठीक है, किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, तांबा, टिन और पैलेडियम। तांबा का रासायनिक सूत्र सी यू होता है, टिन का रासायनिक सूत्र एस एन होता है, पैलेडियम का रासायनिक सूत्र पी डी होता है। इसी का प्रयोग करते हैं मुद्रा धातु बनाने में और इसकी उसका उपयोग होता है मुद्राएं बनाने में, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, ड्यूरेलुमिन किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, एल्यूमिनियम, एल, तांबा, मैग्नीशियम और मैंगनीज। इन चारों तत्व का मिश्र धातु कहलाता है ड्यूरेलुमिन, ठीक है। और इसका उपयोग करते हैं हम वायुयान बनाने में तथा हल्के औजार बनाने में इसका उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेल्टा मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, तांबा, लोहा और जस्ता। तांबा, लोहा और जस्ता का मिश्र धातु कहलाता है डेल्टा मेटल। ये भी एग्जाम में पूछा गया है और इसका उपयोग करते हैं पानी के जहाज बनाने में। डच धातु किसका मिश्र धातु होता है? यानी कि डच मेटल की बात हो रही है। सही आंसर है ऑप्शन बी, तांबा और जस्ता। तांबा और जस्ता का जो मिश्र धातु होता है फ्रेंड्स, ये डच धातु कहलाता है, यानी कि डच मेटल कहलाता है। ये आपको याद रखना है और इसका उपयोग किया जाता है सस्ते आभूषण बनाने में। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। और जो हमारा फ्रेंड्स करंट अफेयर का चैनल है, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो फ्रेंड्स उसके लिए हमारा अलग से चैनल है, नाम है करंट अफेयर्स बाय Ravi. इस यूट्यूब चैनल को भी आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पूरे यूट्यूब फ्रेंड्स एक नंबर करंट अफेयर पढ़ाया जाता है इस चैनल के ऊपर। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जर्मन सिल्वर किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, तांबा, निकल और जस्ता। फ्रेंड्स आपने यहाँ पे ये देखा कि जर्मन सिल्वर की बात हो रही है, यहाँ पे सिल्वर वर्ड आया है, लेकिन जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं होता, ठीक है, आपको याद रखना है। जर्मन सिल्वर सिर्फ नाम है इसका सिल्वर यहाँ पे, पर सिल्वर इसमें नहीं होता। तो जर्मन सिल्वर में क्या क्या होता है? तांबा होता है, निकेल होता है और जस्ता होता है, ये आपको याद रखना है। उपयोग होता है इसका बर्तन बनाने में, विद्युत प्रतिरोध बनाने में और घरेलू सामग्री बनाने में जर्मन सिल्वर का प्रयोग किया जाता है, ये आपको याद रखना है। गन धातु यानी कि गन मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, तांबा, टिन और जस्ता। तांबा, टिन और जस्ता गन धातु का मिश्र धातु होता है, ये आपने याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और इसका उपयोग किया जाता है बंदूक और गोलियां बनाने में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मून्स धातु यानी कि मून्स मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, तांबा और जस्ता। तांबा और जस्ता में मून्स धातु का प्रयोग किया जाता है, उपयोग होता है इसका मशीन पार्ट्स बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नीलियम किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम का। एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम का मिश्र धातु कहलाता है मैग्नीलियम, और मैग्नीलियम का उपयोग किया जाता है वाहन के निर्माण में और ऑटोमोबाइल उद्योग में, यह आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, मोनेल धातु, मोनेल मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए, तांबा, निकेल और लोहा। तांबा, निकेल और लोहा का मिश्र धातु कहलाता है मोनेल धातु, ये आपको याद रखना है। इसका उपयोग किया जाता है मशीनी उपकरण बनाने में, सामान रखने के पात्र बनाने में, ठीक है। फ्रेंड्स, इस टॉपिक से ना आपको हर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो फ्रेंड्स ये टॉपिक आप अच्छे से कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और जो भी एलिमेंट है यानी तत्व आ रहा है, साथ साथ मैं उसका रासायनिक सूत्र भी आपको बता रहा हूँ, तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, नाइक्रोम किसका मिश्र धातु होता है? काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है ये। सही आंसर है ऑप्शन सी, निकेल, क्रोमियम और लोहा। निकल, क्रोमियम और लोहा का मिश्र धातु कहलाता है नाइक्रोम, और इसका उपयोग किया जाता है हीटिंग एलिमेंट बनाने में। हीटर्स जो होते हैं हमारे, उसमें जो वायर यूज़ होती है कुछ इस प्रकार की फ्रेंड्स, वो नाइक्रोम ही होता है। अगला क्वेश्चन, रोज धातु यानी कि रोज मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, बिस्मिथ, सीसा यानी कि लेड और टिन। बिस्मिथ, सीसा और बिस्मिथ, सीसा और टिन का मिश्र धातु कहलाता है रोज धातु, और इसका उपयोग किया जाता है स्वचालित फ्यूज बनाने में। बिस्मुथ का रासायनिक सूत्र बी आई होता है, सीसा यानी कि लेड का रासायनिक सूत्र पी बी होता है और टिन का रासायनिक सूत्र एस एन होता है। अगला क्वेश्चन, रोल्ड गोल्ड यानी कि झूठा सोना किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, तांबा और एल्यूमिनियम। तांबा और एल्यूमिनियम का मिश्र धातु कहलाता है रोल्ड गोल्ड यानी कि झूठा सोना, ये आपको याद रखना है। उपयोग देख लेते हैं, सस्ते आभूषण बनाने में फ्रेंड्स हम रोल्ड धातु का प्रयोग करते हैं यानी कि रोल्ड गोल्ड का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर साल एग्जाम में रिपीट होता है, टांका यानी कि सोल्डर किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी, टिन और सीसा का, यानी कि टिन और सीसा, सीसा को फ्रेंड्स हम लेड भी बोलते हैं, इसका मिश्र धातु होता है टांका यानी कि सोल्डर। उपयोग किया जाता है इसका धातुओं में टांका लगाने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइप धातु किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए सीसा, यानी कि लेड भी बोलते हैं, टिन और एंटीमनी। सीसा, टिन और एंटीमनी का मिश्र धातु कहलाता है टाइप धातु। इसका प्रयोग किया जाता है प्रिंटर बनाने में, ठीक है। एंटीमनी का फ्रेंड्स रासायनिक सूत्र पूछा जाता है एग्जाम में, वो एस बी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इस्पात जिसे कि हम स्टील भी बोलते हैं, हमारे घरों में जो बर्तन होते हैं स्टील की, उसी की बात हो रही है, किसका मिश्र धातु होता है ये? सही आंसर है ऑप्शन सी लोहे का, क्रोमियम का और कार्बन का। लोहा, क्रोमियम, कार्बन का मिश्र धातु कहलाता है इस्पात यानी कि स्टील। उपयोग किया जाता है भवनों में, अधोर संरचना में, औजार में, जलयान में, वाहन और मशीनों के निर्माण में प्रयोग होता है इसका, इस्पात यानी कि स्टील का। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, निकल यानी कि इस्पात, निकल इस्पात यानी कि निकल स्टील किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी लोहे का और निकल का। लोहे का और निकल का मिश्र धातु कहलाता है निकल इस्पात, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करवा देते हैं। जितने भी क्वेश्चन बनते थे ना, 21 क्वेश्चन मैंने आपको करवाए ये मिश्र धातु यानी एलॉय से, ठीक है। अब यहाँ पे जितने भी फ्रेंड्स एलिमेंट्स की यानी कि तत्व की बात हुई है उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, लोहा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option B F E. F E जो होता है फ्रेंड्स ये लोहे का रासायनिक सूत्र होता है, ठीक है, यानी कि केमिकल फार्मूला होता है। और जो लोहा होता है फ्रेंड इसका जो एटॉमिक नंबर होता है यानी परमाणु संख्या होता है वो कितना होता है, 26 होता है। ये भी आपको याद रखना है। और जो परमाणु संख्या होता है इसको हमेशा हम जेड से डिनोट करते हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, निकल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है इसका option C N I. N I जो होता है फ्रेंड्स ये निकल का रासायनिक सूत्र है और निकल का परमाणु संख्या कितना है, 28 है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्रोमियम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है इसका option A C R. C R जो है ये क्रोमियम का रासायनिक सूत्र है और क्रोमियम का परमाणु संख्या है 24। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी सी। सी जो है ये कार्बन का रासायनिक सूत्र है, ये आपको याद रखना है। और कार्बन का परमाणु संख्या कितना होता है, 6 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीसा जिसे कि हम लेड भी बोलते हैं का रासायनिक सूत्र क्या होता है? काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सही आंसर है ऑप्शन सी पीबी। ठीक है, पीबी जो होता है रासायनिक सूत्र होता है किसका, सीसा का, और सीसा का परमाणु संख्या होता है 82। एंटीमनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option D S B. S B जो है फ्रेंड्स ये रासायनिक सूत्र होता है किसका, एंटीमनी का।
एंटीमनी का परमाणु संख्या कितना होता है? इक्यावन होता है। अगला क्वेश्चन, तांबा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option A C U. C U तांबा का रासायनिक सूत्र होता है और तांबा का परमाणु संख्या कितना होता है? उनतीस होता है। फ्रेंड्स, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। देखो फ्रेंड्स, जो भी टॉपिक आपके लिए मैं लेकर आता हूँ कंप्लीट लेकर आता हूँ, ताकि फ्रेंड्स आपको किसी और सोर्सेज पे डिपेंड होने की ज़रूरत ना पड़े। फ्रेंड्स, आपके लिए ना हम आपके लिए अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी बुक आ चुकी है Ravi साइंस की, ठीक है। Ravi साइंस बुक के नाम से हमारी ये बुक है, ठीक है, और हर एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। फ्रेंड्स, हमारे चैनल का जो ट्रेडमार्क है रेड कलर का Ravi study I Q G K, ये ट्रेडमार्क देखिए फ्रेंड्स हमारी बुक को बाय करना हर एग्ज़ाम के लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाली है। अगला क्वेश्चन, एल्यूमिनियम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option D A L. A L जो है फ्रेंड्स ये रासायनिक सूत्र है एल्यूमिनियम का, और एल्यूमिनियम का परमाणु संख्या कितना होता है? तेरह होता है। अगला क्वेश्चन, कोबाल्ट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option D C O. C O जो है ये कोबाल्ट का रासायनिक सूत्र है और कोबाल्ट का परमाणु संख्या कितना है? ट्वेंटी सेवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जस्ता यानी कि जिंक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option C Z N. Z N जो है ये जस्ता का रासायनिक सूत्र होता है और जस्ता का परमाणु संख्या कितना है? तीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टिन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option A S N. S N जो है टिन का रासायनिक सूत्र है और टिन का परमाणु संख्या कितना है? पचास है। मैग्नीशियम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option A M G. M G जो है मैग्नीशियम का रासायनिक सूत्र है और मैग्नीशियम का परमाणु संख्या कितना है? बारह है। अगला क्वेश्चन, बिस्मथ का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option B B I. B I जो है बिस्मथ का रासायनिक सूत्र है और बिस्मथ का परमाणु संख्या है तिरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंगनीज का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है option C M N. M N जो है ये मैंगनीज का रासायनिक सूत्र है और मैंगनीज का परमाणु संख्या कितना है? 25 है। फ्रेंड्स, मैंने आपको इस वीडियो में 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो का एक और बेहतरीन पार्ट आ गया, वो क्या है? रिवीजन। मतलब जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको अभी करवाए हैं, अब मैं आपको फटाफट से रिवाइज करवा देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर्स इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ जाएँ और याद भी हो जाएँ। फ्रेंड्स, चलिए हम शुरू कर लेते हैं रिविज़न पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, एल्निको किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है एल्युमिनियम, निकल, कोबाल्ट। अगला क्वेश्चन रिवीजन का, कांसा किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा और टिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, पित्तल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा और जस्ता का।
अगला क्वेश्चन, घंटा धातु जिसे बेल मेटल भी बोलते हैं, किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा और टिन का। अगला क्वेश्चन, कॉन्स्टेंटन किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा और निकल का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं रिवीजन का। मुद्रा धातु जिसे कि हम करेंसी मेटल भी बोलते हैं, किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा, टिन और पैलेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्यूरेलुमिन किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है एल्युमिनियम, तांबा, मैग्नीशियम और मैंगनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, डेल्टा मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा का, लोहे का और जस्ता का। डच धातु जिसे कि हम डच मेटल भी बोलते हैं, किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा और जस्ता का। जर्मन सिल्वर किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबे का, निकल का और जस्ते का। गन धातु किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा, टिन और जस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, मून्स मेटल यानी कि मून्स धातु किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबे का और जस्ते का। फ्रेंड्स, ये टॉपिक इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन पिछले साल के एग्जाम में आए हैं और आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, वो सभी क्वेश्चन मैंने अपनी इस वीडियो में कवर कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैग्नीलियम किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम का। मोनेल धातु किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबे का, निकल का और लोहे का। अगला क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, नाइक्रोम किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है निकल का, क्रोमियम का और लोहे का। रोज धातु यानी कि रोज मेटल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है बिस्मिथ, लेड जिसे कि हम सीसा भी बोलते हैं, और टिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोल्ड गोल्ड यानी कि झूठा सोना किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है तांबा और एल्यूमिनियम। फिर साथ साथ में मैंने आपके लिए सिंबल भी लिखे हुए हैं, जैसे कोई भी एलिमेंट आ रहा है यानी कि कोई भी कोई भी तत्व आ रहा है फ्रेंड, उसका साथ साथ मैं आपको रासायनिक सूत्र भी बता रहा हूँ। टांका किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है टिन का और सीसा का। टाइप धातु किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है सीसा, टिन का और एंटीमनी का। इस्पात किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है लोहे का, क्रोमियम का और कार्बन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निकल किसका मिश्र धातु होता है? सही आंसर है लोहे का और निकल का। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है एफ ई। निकल का रासायनिक सूत्र क्या है? आंसर है एन आई। क्रोमियम का रासायनिक सूत्र क्या है? आंसर है सी आर। कार्बन का रासायनिक सूत्र क्या है? आंसर है कैपिटल सी। सीसा यानी कि लेड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सही आंसर है पीबी। एंटीमनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है एस बी। तांबे का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है सी यू.
एल्यूमिनियम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है ए एल। कोबाल्ट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है सी ओ। जस्ता का रासायनिक सूत्र क्या होता है? जेड एन। टिन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है एस एन। मैग्नीशियम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? एम जी। बिस्मथ का रासायनिक सूत्र क्या होता है? बी आई. मैंगनीज का रासायनिक सूत्र क्या होता है? आंसर है एम एन। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 35 क्वेश्चन करवाए, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था एलॉय, जिसे कि हम बोलते हैं मिश्र धातु, इससे रिलेटेड सभी क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, कंटेंट पसंद आया है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश ये रहती है कि कोई भी टॉपिक आपके लेकर आऊँ, कंप्लीट लेकर आऊँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि हमारी बुक लॉन्च हो चुकी है साइंस की। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर एग्जाम के लिए यूजफुल रहने वाली है Ravi साइंस बुक, ठीक है। ये आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट से मिल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाली है। 95% से ज़्यादा क्वेश्चन आपको डायरेक्टली आपको हमारी बुक से देखने को मिल जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप हमें टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। Ravi study I Q G के नाम से है, Ravi study I Q G के नाम से है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.